Hello friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल sahosoft solutions पर और आप देख रहे हैं हमारा Angular 10 का फुल ट्यूटोरियल सीरीज।
दोस्तों, जैसा कि इस सीरीज के पिछले वीडियो में हमने इंटरपोलेशन के बारे में देखा कि इंटरपोलेशन का यूज किस किस तरीके से हम कर सकते हैं और इंटरपोलेशन में हम एरर हैंडलिंग कैसे करते हैं, सब कुछ हमने डिटेल्स में एग्जाम्पल करके देखा। और आज वीडियो जो लेकर आए हैं दोस्तों, उसमें हम ये देखेंगे कि ModuleId का कंसेप्ट क्या है, ModuleId का कंसेप्ट एंगुलर में क्या है, इसको हम डिटेल्स में देखने वाले हैं इस वीडियो ट्यूटोरियल में। तो दोस्तों, इससे पहले कि मैं इस वीडियो ट्यूटोरियल को स्टार्ट करूं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल की आइकन में क्लिक कर लें ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके यूट्यूब ऐप और ईमेल में मिलती रहे। दोस्तों, ये इन्फॉर्मेशन आप हमारे वेबसाइट पर भी देख सकते हैं, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां से आप इजीली विजिट कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो ट्यूटोरियल को। दोस्तों, ModuleId एक कंपोनेंट डेकोरेटर का मेटा डेटा प्रॉपर्टी है। दोस्तों, अगर आपने एंगुलर के किसी ओल्डर वर्जन में काम किया होगा तो आपने ModuleId का नाम जरूर सुना होगा कि हम ModuleId का क्यों यूज करते थे। तो दोस्तों, ModuleId हम इसलिए यूज करते थे कि हमें किसी पाथ को, जैसे रिलेटिव पाथ होता है तो उसको एब्सोल्यूट पाथ में कैसे कन्वर्ट करें। जैसे मान लो दोस्तों, अब मैं अपना फोल्डर स्ट्रक्चर यहाँ पर दिखाता हूँ कि ऐप, जो ऐप फोल्डर है उसके अंदर हमारा ऐप कंपोनेंट होता है। उसके अंदर मान लो आप दोस्तों, हमने एक मैसेज नाम का हमने बनाया कंपोनेंट, तो इसके अंदर ये टीएस फाइल हो गए। तो अगर मैं इस app dot component dot T S file पर जाता हूँ और यहाँ पर जैसे मान लो हमने टेम्पलेट यहाँ पर ले रखा है, इसको मैं यहाँ पर टेम्पलेट लेता हूँ, तो यहाँ पर मान लो दोस्तों हमारा ये टेम्पलेट यूआरएल है। यहाँ पर हमने ऊपर मैंने टेम्पलेट ले रखा है, इसको मैं हटा ही देता हूँ। तो आपको थोड़ा समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको कि यहाँ पर टेम्पलेट यूआरएल और स्टाइल यूआरएल कि इन्हीं दोनों में पाथ जनरेट होता है दोस्तों। तो अगर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ऐप, इसी फोल्डर का ऐप एचटीएमएल और सीएसएस फाइल है, तो मैं डॉट लगाकर इसको यूज कर रहा हूँ। अगर मैं मैसेज के अंदर का message dot component H T M L का पाथ यहाँ पर देना चाहूँ यहाँ पर, तो हमें क्या देना होता था पहले कि message app slash message slash message dot H T M L dot component dot H T M L, इस तरीके से देना होता था। तो उस चीज को रिमूव करने के लिए हम क्या यूज करते थे कि कंपोनेंट डेकोरेटर के अंदर ModuleId यूज करते थे, और जिसका कॉन्फ़िगरेशन क्या होता था हमारा, यहाँ पर टीएस कॉन्फ़िग होता है, यहाँ पर T S config dot JSON, यहाँ पर हम मॉड्यूल के अंदर कस्टम डॉट जेएस यूज करते थे। तो क्या होता था कि इस तरीके से पाथ हमारा कन्वर्ट हो जाता था कि सिंपल हम किसी भी कंपोनेंट के एचटीएमएल को नॉर्मली हम यूज कर सकते हैं। इसको इस तरीके से भी हम नॉर्मली ऐसे यूज कर सकते हैं, इसकी कोई जरूरत नहीं। कहीं कभी हमारा एचटीएमएल हो, उस एचटीएमएल का नेम बस यूज कर लेंगे तो हमारा वो पेज कॉल हो जाएगा, अगर हम ModuleId यूज करते थे तब। लेकिन अब का सिनेरियो कुछ अलग है। आप देख रहे होंगे एंगुलर 7 में हम जब भी कोई काम करते आ रहे हैं तो यहाँ पर हम बस सिंपल कंपोनेंट का नेम देते हैं जो कि एच टी एम एल और सी एस एस। दोस्तों यहाँ पर नोटिस कीजिएगा कि टेम्पलेट यू आर एल और स्टाइल यू आर एल में ही ये वर्क करता है, क्योंकि इन्हीं दोनों जगह पर हमने पाथ सेट करना होता है कंपोनेंट डेकोरेटर के अंदर। तो ये होता है कि हमें ModuleId ये हमारा क्या कर रहा है, कॉन्फ़िगरेशन देता था। वो कॉन्फ़िगरेशन हमें कहाँ करना होता था, कॉन्फ़िग डॉट जेसन में। यहाँ पर कॉन्फ़िग, कस्टम डॉट जेस, जेस करके हम यूज करते थे, कस्टमाइज होता था। और यह ModuleId होता था, यहाँ ModuleId में हम आईडी पास करते थे। तो यह क्या करता था, कन्वर्ट, कन्वर्ट कर देता था, हमें पूरा पाथ लिखने की जरूरत नहीं होती थी। लेकिन now Angular 7 2017 में क्या हुआ कि इसको रिमूव कर दिया एंगुलर ने। एंगुलर ने रिमूव करके क्या कर दिया कि एक सिस्टम डॉट जेएस बना दिया, एक प्लगइन बना दिया जो कि इनबिल्ड होता है इसमें एंगुलर में। अब हमें ModuleId यूज करने की जरूरत नहीं होती है। तो इसका कंसेप्ट मैं आपको एक बार अपना वेबसाइट पर दिखाता हूँ। यहाँ पर इसको जाएंगे, इस पर मैं दिखाऊंगा। यहाँ पर जाएंगे तो आ, मेरे वेबसाइट पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको ModuleId दिखेगा। ModuleId पर ये सारा इन्फॉर्मेशन आप पढ़ सकते हैं कि किस तरीके से क्या होता है। लेकिन अब ये चीज़ें रिमूव कर दिया गया है। ये लिंक है, इसको लिंक को कॉपी करके या क्लिक करके जाएंगे तो ये वाला पेज ओपन होगा, जो कि आप देख रहे हैं एंगुलर का ऑफिशियल साइट है। यहाँ पर बताया गया है कि इसको 2017 में रिमूव कर दिया गया है, राइट। तो मीन्स कि इसके लिए सिस्टम जेएस प्लगइन ला दिया गया है जो कि अपने आप ऑटोमेटिकली इसको चेंज कर देता है रिलेटिव पाथ्स को। तो अब हमें इसको यूज करने की जरूरत नहीं होती है। तो हम सिंपली क्या करते हैं कि अपने आप ये कन्वर्ट कर देता है, हमें इसको यूज करने की जरूरत नहीं होती है। तो यही चीज़ आप हमारे वेबसाइट पर देख सकते हैं। यहाँ पर हम, हमने स्टेप बाय स्टेप समझा रखा है कि इस तरीके से हमें देना होता था और इसको हम custom common dot J S, sorry custom J S नहीं होता है, कॉमन डॉट कॉमन जेएस होता है, कॉमन जेएस हमें करना होता था और यहाँ पर हम करेंगे। और यहाँ पर कंपोनेंट डेकोरेटर के अंदर ModuleId देना होता था, तो यहाँ पर यह अपने आप ये पाथ बन जाता था। लेकिन अब हमें इसकी जरूरत नहीं पड़ती, हमें यहाँ पर कॉमन जेएस नहीं देना होता है, डायरेक्टली हमारा ये सिस्टम जेएस में, अ, प्लगइन होता है, अपने आप कन्वर्ट हो जाता है। तो I think आपको ये समझ में आ गया होगा कि ModuleId का कंसेप्ट क्या है। एक्चुअली इसको यूज नहीं किया जाता है, आप नहीं भी जानते फिर भी आपको कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन मैंने, मेरा मोटिव ये था कि मैं आपको बताना इसलिए चाहता था कि हो सकता है कि आप पहले इसको यूज करते होंगे या फिर अभी आप यूज कर रहे हैं एंगुलर 7 या किसी ऐसे कंपनी में जाते हैं जहाँ पर पहले से पुराने वर्जन में आपका कोई प्रोजेक्ट बना हो और वहाँ पर आपको ModuleId मिल जाए तो आप वहाँ पर कंफ्यूज हो जाएंगे ModuleId होता क्या है। तो आप उसको डिलीट कर सकते हैं, ModuleId आपकी अब जरूरत नहीं होगी नए वर्जन में। ये सारी चीज़ें आपको जानने की जरूरत होगी क्योंकि इंटरव्यू में भी ऐसे क्वेश्चन रेज किए जाते हैं। तो दोस्तों I think आपको समझ में आ गया होगा, फिर भी aapke mind में कोई कंफ्यूजन होगा तो हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। अगर आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। और चलिए दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much.
अगर आप बिल्कुल ही कॉर्पोरेट लेवल का नॉलेज लेना चाहते हैं, देखिए angular 10 सीखना और angular 10 में काम करना बोथ आर डिफरेंट थिंग, क्योंकि अगर आप कहीं इंटरव्यू देने जाते हैं तो angular 10 में केवल angular 10 का ही कंसेप्ट नहीं पूछा जाएगा, या वहाँ पर आप काम करने जाएंगे तो केवल angular 10 का नॉलेज रखने से ही आप प्रोजेक्ट नहीं डेवलप करने रहेंगे, क्योंकि इसकी कुछ सपोर्टिंग चीज़ें हैं, उसके बारे में भी आपको प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए। जैसे angular 10 में काम करने के लिए आपको टाइप स्क्रिप्ट आना चाहिए, तो टाइप स्क्रिप्ट आना चाहिए। उसके बाद R X J S library के बारे में नॉलेज होना चाहिए, Angular material bootstrap Angular में यूज करने आना चाहिए, ए पी आई लिखना, ए पी आई कंज्यूम करने आना चाहिए, प्रोजेक्ट के बारे में नॉलेज होना चाहिए। तो इसलिए मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि अगर आप बिल्कुल ही प्रॉपर तरीके से कॉर्पोरेट लेवल का नॉलेज रखना चाहते हैं, एक बहुत ही बड़े कॉर्पोरेट लेवल कंपनी में काम करना चाहते हैं, तो आप हमारा online class ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि हम online class में ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं एंगुलर से रिलेटेड सारे चीज़ों का, जैसे कि फुल टाइप स्क्रिप्ट बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक, angular 10, यहाँ तक कि एंगुलर 2 से लेकर 9 तक के भी रिकमेंडेड सारे चेंजेज वो सारे बताए जाएंगे। क्योंकि ऐसा नहीं है कि आपने 10 सीख लिया तो 10 में ही काम मिलेगा किसी कंपनी में, हो सकता है कि 5 में मिल जाए, 6 में मिल जाए, तो इसलिए आपको उनके बारे में भी नॉलेज होना चाहिए। तो इसलिए हम जब ट्रेनिंग देते हैं तो सारे कंसेप्ट आपको बताते हैं। उसके बाद एंगुलर में जो कोड होता है टाइप स्क्रिप्ट में होता है, तो पूरा टाइप स्क्रिप्ट भी आपको हम पढ़ाते हैं अपने online class में। उसके बाद हम R X J S library जो एंगुलर का हर्ट माना जाता है, बहुत लोग कम नहीं पढ़ाते हैं, उसको भी हम अपने ट्रेनिंग में प्रोवाइड कराते हैं। उसके बाद Angular material bootstrap use करना सिखाएंगे एंगुलर के साथ। उसके बाद वेब एपीआई कंज्यूम करना, क्रिएट करना, कोई भी किसी भी लैंग्वेज में डेवलप किया हुआ रेस्ट एपीआई उसको कंज्यूम करना, सारा चीज़ हम आपको बताएंगे। उसके बाद हम प्रोजेक्ट डेवलप करना सिखाएंगे, ठीक है। Project Training में हमने वो प्रोजेक्ट चूज किया जो कि आ, बहुत ही ट्रेंडिंग में, जैसे ई कॉमर्स का एप्लीकेशन जिसमें कि सारे कंसेप्ट यूज हो जाते हैं, यहाँ तक कि payment gateway integration, every concept will be cover in this project training. तो आप बिल्कुल ही अच्छे तरीके से सीखना चाहते हैं तो आप हमारा online class ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर सारा चीज़ एक बार में आपको मिल जाएगा।